2015 का P.F. UN नमबर मिल जाएगा क्या? दिखे 2014 के बाद हर व्यक्ति जिसका भी P.F. कट रहा था उसका UN नमबर कंपनी ने 100% बनाया है ये बात हो सकती है कि आप लोगों को UN नमबर ना दिया गया हो आपकी salary slip पे UN नमबर का column तो बना है लेकिन वहाँ आपका UN नमबर अपडेट नहीं किया गया है अगर आपका ऐसा case है 2014 के बाद का case है तो आपको आपका UN नमबर 99% सिर्फ और सिर्फ आपकी company ही दे सकती है क्योंकि अगर आपका उस time का UN नमबर बना है तो निश्यत तोर पे आपका आधार कार्ड उसमें link नहीं होगा और अगर आधार कार्ड लिंक नहीं है तो आप उसे अपने आप से नहीं दून सकते है आपको सिर्फ और सिर्फ ये detail आपकी company दे सकती है आपको जाना है अपनी company में वहाँ से आपको UN नमबर मिलेगा उसके बाद आप ये चेक कीजिए company ने उस UN के अंदर में क्या आपके नाम के spelling डाली है date of birth, father name, joining date, exit date ये सभी चीज़े company के profile में company वालों ने ये update किया है या नहीं किया है अगर उन्होंने नहीं किया होगा तो आप उनसे request कीजे कि ये सभी details वो update कर दे अगर आपके नाम के spelling और date of birth आपके आधार कार्ड से match करती होगी तब तो वो आपका आधार कार्ड उसी समय पे जब आप उनसे UN नमबर लेने जाएंगे तभी आपका आधार कार्ड update कर सकते हैं लेकिन अगर इसके अलावा और और कोई भी details missing होगी तो वो details आपकी company उस समय पे अपने portal से नहीं चड़ा सकती है क्योंकि वो details आप चड़ाने के लिए company को भी allow नहीं किया गया है अब उन्हें joint declaration form भरके ही आपकी सारी missing details को या आपके आधार कार्ड में जो correction है उसको करके आपको एक joint declaration form बना के देना होगा इसके साथ में supporting document के तौर पे आपके आधार कार्ड के फोटोपी pen card के फोटोपी अगर आपका PF के अंदर जो date of birth है और आधार कार्ड में जो date of birth है उसमें आपका आधार कार्ड लिंक होगा और तभी आप अपना UN number जो आप ले के आएंगे वो आप activate कर पाएंगे फिर उसमें KYC करेंगे KYC company approve करेंगी उसके बाद आप अपना final settlement के लिए apply करेंगे